असलाम अलेकुम जाओ गाइस क्या आल है और कैसे जा रही है आपकी लाइफ होपुली अच्छी जा रही होगी तो बेसिकली आज की वीडियो बनाने का मक्सद यह यह के मुझे काफी रिप्लाइ आ रहे थे और परसनल मेसेज़ दे आ रहे थे कि भाई इस टॉपिक पर वीडियो बनाए कि हमें किस तरह एड्मिशन अप्लाइ करना है क्या क्या प्रोसीजर है क्या क्या चीज़े जरूरी है तो सौरी उन लोगों को कि जिनको में रिप्लाइ नहीं दे पाया क्यूंकि कुछ टाइम से म जिसमें मुझे ना टायम मिल पा रहा है कि मैं वीडियो बनाओ और ये टायम मिल पा रहा है कि मैं एक एक बंदे को जवाब दे पाऊ ठीक है तो रिक्वेस्ट यही है कि अगर आपको इंफॉमेशन अच्छी लगे तो आप दूसरों को फॉरवर्ट करते है ताकि दूसरों को भी information मिल पाए आचा बात पर आता है मेन बात ये है कि लोगों ने बूचा कि admission किस तना apply करना है simple process है कोई मसला नहीं है मेरे टाइम पर भी मुझे यही मसला हुआ था कि मुझे कोई बता नहीं रहा था और अगर कोई बताता भी था तो proper तरीके नहीं बता पारा था क्योंकि एक सही बात है क्योंकि यार यॉरप की लाइफ बिजी लाइफ है हर कोई आपको proper जवाब नहीं दे पाता तो भाई दूसरों का आश्रा छोड़ो खोड़ो खोज से research करो खुझ से search out करो यार हर चीज नेट पे मौझूद है हर चीज अगर आप पहला step ही खुझ से नहीं लेना चाहरे तो आप यॉरप में किसे survive करोगे यार यहाँ पर आके भी दूसरों पर के डिपेंडर होगे नहीं यार यहां की life independent जीने वाली है खुद अपने आपको stable करो इ यार दरुवत नहीं किसी की तो मैंने काफी groups पे भी देखा यही topic किस तना apply करना है कौन कौन सी fees हैं हमें fees किस तना देनी है तो मैं इस video में आपको सब clear करूँगा तो गौर से देखना और पूरी video देखना ताकि आपको सब प्रॉसस समझना जाए पहली बात admission के लिए आप के पास आपका FSC certificate और आपके FSC के मार्शिट होना जरूरी है ठीक है दूसरी चीज़ आपना IELTS करना है यह बात दिमाग में बिठा लें अपना IELTS करना है अगर कोई यह कहता है कि बिना IELTS के हो जाता है admission या visa process तो यार visa तो बिना IELTS के नहीं होना वाला यह बात दिमाग हो जाता है कई universities में IELTS के requirement नहीं हो थे लेकिन यार कर लो ना जब एक चीज़ बात में आपने करनी है तो अभी कर लो दूसरों के reply पे depend ना करो कि यार वो बंदे ने कहा कि IELTS जरूरी नहीं है मुझे नहीं कर नहीं नहीं खुझ से decision लो कि IELTS करना है positive point है अगर यह नहीं ह में requirement होती है कि motivational letter चाहिए होता है या अपने teacher का कोई letter चाहिए होता है कि भाई मैंने इसको recommendation letter होता है यह सारी चीज़े होती है यह पता किते चलेगा आप ने पहले तो सबसे पहले step आपने google पे search out करना है कि best universities for engineering, for medical, for commerce field in Italy यह आपने लिखना है आपके पास बहुत सारे link खुलेंगे उस एक-एक link को आपने check करना है अगर सामने आपके पास recommendation में अगर 40 universities भी आरी ने example के तो आपने 40 की 40 universities आपने search out करनी है और उसमें google में लिखने है पब्लिक universities, free education in Italy, free universities in Italy तो उसमें universities आजेंगी आपने एक-एक university को search out करना है, उसका portal खुलना है, अपनी desire field जो है, उसको search out करना है जब आप ये search out करोगे तो आपको admission requirement भी मिल जाएगी वहाँ पर, हर universities अपनी अपने websites पर सब कुछ मेंशन करते हैं कि हमारी admission की fees होती है या नहीं होती, हमारा fee structure क्या है और हमारा admission test होता है या नहीं, यार खोलो तो सही, website तो खोलो, सब कुछ मिलेगा जब आप अपने तरफ से पूरी मैनत कर लोगे ना फिर आप लोगों से पूछो के यार ये मसला आ रहा है तो आपको guide करेंगे, ठीके तो पहली बात क्या थी, कि आपने खुछ से search out करना है, university आपने select करनी है, अपना course select करना है, फिर कुछ समझ नहीं आ रहा तो course के coordinator होते हैं, जो international office में होते हैं, उनको email कर दो, कि मुझे ये मसला आ रहा है या ये मुझे समझ नहीं आ रहा, आप मुझे ज़रा guide करते हैं, तो मैंने भी ये किया था, मैंने भी खुछ से search out किया, रात को तीन, तीन, चार, चार वे तक जाग कर, मैं ये चीज़े search out करता था, कि मुझे किस university में जाना है, और किस तरह apply करना है, तो easy process है, करो, समझ में आ जाएगा, ठीक है, तो बता दिया मैंने, और जितने भी documents चाहिए उन सारे documents के आपने scan copy बना के folder रखना है अपने computer में, ठीक है, और जैसे ही आप बैठो के apply करने के लिए, कि भाई, मुझे ये तीन, चार university में ने select कर ली है, जिसमें मुझे course में मिल जाएगा, तो आपने करना ये है, कि एक साथ हर university में आपने apply करना, जैसे तीन, चार university ठीक है, जिसमें आप apply कर रहे हो, तो आपने चारो university हो, अगर आपने चार सेलेक किये तो आपने चारो में admission apply करना है, किसी एक से भी आपका admission letter आ जाए, तो आप उसकी base पे visa apply कर देना, अचा मैं अपना बता हूँ, तो मेरे time में ये हुआ था, मैंने तीन university में apply किया था, त तो I hope मैंने आपको clear कर दिया है, कि आपने admission किस तरह apply करना है, सब कुछ website पे लिखा होता है, उस तरीके से आपने करना है, कुछ universities में fees होती है admission की, जैसे ही आप उनको admission भेजेंगे, वो आपको email कर देंगे, भाई हमारा ये account number है, आपने ये fees हमें pay करनी है, तो या तो आप अगर आपके पास master card या visa card international जिसमें transaction होती है, वो है, तो आप उसके जरीये से उनको transfer कर दो, और अगर वो नहीं है, तो पाकिस्तानी card से यहाँ transfer नहीं हो सकता, किसी बंदे से जान बेचान बना लो, जिसको आप पैसे transfer करा दो, उसको बोलो कि यार आप मेरी fees pay कर दो, ये उस तरीके से अगर आप admission apply करते हैं, और अगर successfully आपका काम हो जाता है, तो आप जरूर मुझे comment में बताएगा कि हाँ भाई, आपने सगी guide किया था, admission आ चुका है, तो admission के बाद फिर अगर आपको scholarship की video चाहिए हो, तो मुझे बता देना, तो फिर मिलते हैं, नेक्स वीडिय झाले